खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं Rights Watch और मैं हूँ आपकी मेज़बान असरा हक।
और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद सईद।
नाजरीन, सोशल मीडिया पे बड़ा चर्चा चल रहा है। ये कुछ मर्द हजरात हैं जो मेन स्ट्रीम के अंदर है ना एकदम से सामने आ गए हैं, नॉट फॉर गुड रीजंस। एक मॉरल वॉरियर है हसन इकबाल चिश्ती साहब, जिन्होंने YouTube पे अपनी पूरी एक डिस्कोग्राफी फेंकी हुई है, जिसके अंदर उनके कई रेसिटेशंस हैं ख़वातीन के ख़िलाफ़। उनको बड़ा इशू है कि लड़कियां स्कूल जाके पढ़ती हैं या ख़वातीन अपने घर को खिलाने पिलाने, अपना चूल्हा चलाने के लिए काम के लिए जाती हैं। एक ये है साहब, और दूसरी तरफ आ, हमारे कुछ फ़ास्ट फूड इंटेलेक्चुअल्स हैं, जिनमें से एक हैं Sahil Adeem साहब, जो एक प्रोग्राम में आते हैं और अपने ही तरफ से एक स्टैटिस्टिक पेश करते हैं कि 95 परसेंट ख़वातीन pakistan में वो इंटेलेक्चुअली डिफिशेंट हैं क्योंकि वो जाहिल है।
लेकिन हमने देखा है कि सोशल मीडिया पे जिन तीनों साहिबान का आपने जिक्र किया है उसके हवाले से बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है। जो नैरेटिव और जो सोच लेके ये निकले हैं और जो मनफी सोच ये माशरे में फैलाना चाह रहे हैं उसके हवाले से बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस भी हम माशरे में देख रहे हैं। लेकिन साथ साथ हमें ये भी देखने की ज़रूरत है कि आखिर जो मेन स्ट्रीम हमारा मीडिया है, ये जो हम इस तरह की जो सोच है उसको इतना मेन स्ट्रीम करने की इजाज़त ही क्यों देते हैं, और जो लोग बिल्कुल आके खुलेआम हेट स्पीच फैलाते हैं उसके हवाले से रियासत बैक फुट पे या इतनी कमज़ोर दिखाई क्यों देती है। और हमने देखा कि इस तरह की जो रेजिस्टेंस है वो सिर्फ सोशल मीडिया पे नज़र नहीं आती, बल्कि इस तरह की ख़यालात को रेजिस्टेंस उसी टाइम बिल्कुल मौके पर भी मिलती है। और यही हमने देखा उस शो में जहाँ पर Sahil Adeem और एक जो ड्रामा निगार हैं Khalil-ur-Rehman Qamar, वो ख़वातीन के हवाले से गलत गुफ्तगू फरमा रहे थे। उनको मौके पर ही एक वहाँ पे मौजूद ख़ातून ने जवाब दिया और उनसे माफ़ी मांगने का मुतालबा किया। और आज हमारे साथ Azba Abdullah साहिबा मौजूद हैं और उस इंसिडेंट के बाद ये पहला मौका है कि वो आ, किसी भी अदारे को कोई इंटरव्यू दे रही हैं। बहुत शुक्रिया Azba Abdullah साहिबा Rights Watch और voicepkdotnet को टाइम देने का। और अज़बा, मेरा आपसे जो पहला सवाल है वो यही है, और पूरी दुनिया ये जानना चाह रही है, पूरा pakistan में ये सवाल है कि वो ख़ातून कौन थी और उसके अंदर इतनी जुर्रत कहाँ से आई कि उसने वहीं पे मौके पे खड़े होके उस नफ़रत अंगेज़ सोच के सामने दीवार बनने का फ़ैसला किया। तो अपने बारे में कुछ बताइएगा।
Thank you so much first of all. और I am a journalist, आपने जैसे पहले बता दिए। So I started my career with Geo News और वहाँ पे मैं इलेक्शन सेल में काम करती थी। Then I switch to Neo News, वहाँ पे मैं एज अ रिपोर्टर गई। हम news में भी एज अ रिपोर्टर मैं काम करती रही। उसके बाद आप news and now I am working with Samaa News.
सही।
But लोगों ने इस चीज़ को लिया कि मैं समा के साथ तो काम करती हूँ बट ये स्क्रिप्टेड था।
हम्म।
वर्किंग विद समा news इसका ये मतलब नहीं है कि वो स्क्रिप्टेड था।
ठीक है।
बहुत से लोग जो इस पेशे से मुंसलिक हैं उनको तो ये अंदाज़ा होगा कि जब आपके शो का टाइम होता है रिकॉर्डिंग का टाइम होता है और आपने ऑडियंस को बुलाया होता है तो तब आप रेस्ट्रिक्ट हो जाते हैं आपको अपने टाइम पे रिकॉर्डिंग शुरू करनी होती है। लेकिन समटाइम्स ऐसे हालात ऐसे बन जाते हैं कि आप टाइम पे अगर रिकॉर्डिंग नहीं शुरू कर पा रहे तो जिन लोगों को आपने बुलाया हुआ है वो ज़ाहिर है इतना ज़्यादा वेट तो नहीं कर सकते। उस दिन भी यही हुआ। ऑडियंस जो आई हुई थी वो वेट नहीं कर सके। लोग ज़्यादा आठ साढ़े आठ का टाइम था और वो डिले होता होता तकरीबन साढ़े दस पौने ग्यारह तक चला गया।
ठीक है।
और ऑडियंस के जाने के बाद उनके पास लोग बिठाने के लिए नहीं थे और ऑफिस में से ही लोगों को उन्होंने रिक्वेस्ट की कि आप लोग अगर बैठना चाहें पार्टिसिपेट करना चाहें तो प्लीज़ you can.
ठीक ठीक है।
अच्छा when you से ऑफिस ये आपका ही प्रोग्राम था आपकी डिपार्टमेंट का था या just someone there that didn't know?
Samaa digital और समा news दोनों हैं तो समा की ही बट दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। समा डिजिटल की अपनी प्रोडक्शंस होती हैं अपना सब कुछ होता है as compare to Samaa TV जो कि हम लीनियर जो हम टीवी पे सेटेलाइट पे लोग देखते हैं।
ठीक है।
वो समा की प्रोग्रामिंग इंटायरली डिफरेंट है और डिजिटल की इंटायरली डिफरेंट है। मैं समा डिजिटल के साथ काम नहीं करती मैं समा प्रोग्रामिंग जो टीवी के प्रोग्राम्स होते हैं मैं उनके साथ काम करती हूँ।
ठीक है ठीक है और उन्होंने वहीं से फिर क्योंकि लोग कम पड़ गए थे due to scheduling issues you इत्तेफाक से आप फिर उस ऑडियंस में पार्ट
yes बिल्कुल बिल्कुल। और वो बिल्कुल कोइंसिडेंस था और बहुत से लोगों ने इसको ट्राई करने की कोशिश की ट्विस्ट किया। अपनी मेरी journalist कम्युनिटी जो है बहुत से लोगों ने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे भी लगाया कि क्योंकि ये वहाँ पे काम करती हैं इसलिए ये स्क्रिप्टेड था और ये प्लान का हिस्सा था। आ, मतलब बहुत मुझे थोड़ा सा इलॉजिकल इसलिए ये बिल्ड करना लोगों के लिए आ, लगेगा क्योंकि अगर तो ये स्क्रिप्टेड है तो जो गेस्ट बुलाए हुए हैं इन लोगों ने वो अपनी इंसल्ट क्यों करवाना चाहेंगे वहाँ आके?
हम्म।
हम्म।
What was the point there was no point
अच्छा बिल्कुल अब हम वो मेन इंसिडेंट की तरफ चलते हैं। वो ऑब्वियसली हमने भी सुना वो एक जो उन दोनों साहिबान जो गुफ्तगू कर रहे थे एक तो उनका पास्ट ट्रैक भी बड़ा प्रॉब्लमेटिक है और दूसरा ये कि वो वहाँ आके भी बात उसी तरह से कर रहे थे। आपने उस टाइम जब वो आपने रिमार्क सुने क्या चीज़ आपको ट्रिगर की कि आपने कहा कि नहीं एनफ is enough अब it's the time कि आप इसको रोकें?
सो द कॉन्वर्सेशन स्टार्टेड असल में हुआ ये था कि जो टॉपिक था वो था Women rights are human rights ठीक है ये टॉपिक था।
और उसके अंदर Khalil-ur-Rehman Qamar को और Sahil Adeem को
और I did not know this person Sahil Adeem at all मुझे कभी भी नहीं पता था ये कौन है क्या आ, मतलब मुझे आ, मैं शो में जब हम लोग अंदर जा रहे थे तो मुझे था कि दूसरा बंदा कौन है एक तो Khalil-ur-Rehman Qamar है। Then a colleague told me कि वो Sahil Adeem है YouTube पे अपनी you know मजहबी वो बताते हैं चीज़ें और मोटिवेशनल स्पीकर हैं और मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हुई और खलील साहब का तो सबको पता है कि वो किस तरह की ख़वातीन के बारे में बातें करते हैं। तो लेकिन that was a surprise to me कि जब साहिल ने बातें करनी शुरू की इन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा आई मीन एग्ज़ाम्पल्स भी दे रहे थे। आ, ये कह रहे थे कि अगर ख़वातीन को हक देने हैं उस पर भी कंडीशंस लगा के number one number two is this के हम सबको पता है कि मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है सब कुछ है। आ, बहुत सी चीज़ें हैं जिनको मैं एज एग्जांपल यहाँ पे पुट कर सकती हूँ बट आप राइट्स देने की बात कर रहे हैं बट आप साथ कंडीशन लगा के राइट देने की बात कर रहे हैं। फिर आप कह रहे हैं कि ख़वातीन जो हैं वो मसाजिद में जाएं वहाँ से फतवे लें ये करें वो करें इस टाइप की चीज़ें कर करा के फिर आप राइट्स देंगे ख़वातीन को। और जो ट्रिगर वाली चीज़ आप कह रहे हैं ना मुझे उनके हर जुमले से मैं मुत्तफ़िक नहीं थी मुझे उनके हर जुमले पे एतराज़ था because as soon as they started speaking वो मुसलसल ख़िलाफ़ ही बोल रहे थे। और उस पर फिर ये कि जब उन्होंने एग्ज़ाम्पल दी कि 95 परसेंट ख़वातीन जो हैं उससे पहले जब वो बात कर रहे थे ये उन्होंने उससे पहले मर्दों की एग्ज़ाम्पल दी। और मर्दों की एग्ज़ाम्पल देने के बाद उसमें उन्होंने 25 परसेंट फिफ्टी परसेंट इस तरह की चीज़ बोली। और उसके बाद उन्होंने ख़वातीन की एग्ज़ाम्पल दी और साथ ही ये कह दिया कि 95 परसेंट परसेंट ख़वातीन जाहिल है। फिर साथ में ये कहा इन्होंने जो जहालत के लब, कंबल लपेटे हुए हैं that was like I was you know कि ये क्या मतलब कैसे आप कह सकते हैं। तो that was the point मैंने अपने सवाल से जो मैंने सवाल करना था उससे पहले मैंने कहा कि पहले आप ज़रा ख़वातीन से माफ़ी मांग लें और मैंने I did not से कि मेरे से माफ़ी मांगो आप जो उनको शायद पर्सनल लगा था तमाम ख़वातीन से मांगे।
ओके
तो उन्होंने सवाल की बजाय बहस को मेरा सवाल ये था कि उन्होंने वो कहना ये चाह रहे थे कि ख़वातीन को अगर हमारी सोसाइटी में राइट्स नहीं मिल रहे तो ख़वातीन को ये चाहिए कि वो तमाम मसाजिद में जाएं जितनी भी हर किसी के नज़दीकी मस्जिद है वहाँ पे जाएं वहाँ से जो वहाँ से फ़तवे लें आप।
और what's your question question क्या था?
और he said के मस्जिद की दहशत इतनी होनी चाहिए जितनी एक पुलिस स्टेशन की होती है।
अच्छा।
ऑब्वियसली ये आप ये तो कानून गलियों में मतलब you know अदालतें लगाने वाली बात है। ये कैसा माहौल होगा? एक मिनट के लिए अगर हम इमेजिन कर भी लें तो मतलब ये तो ऑब्वियसली नहीं होना चाहिए कि हर गली मोहल्ले में अदालत लगे, कानून वहाँ पे लोग कानून अपने हाथ में लें। तो वो ये कहने की कोशिश कर रहे थे। उस पर सवाल मैंने उनसे ये किया था कि आप ये जो आ, लोगों को आ, बता रहे हैं ख़वातीन को बता रहे हैं कि आप ये करें फ़तवे लें मसाजिद से जाके और ये सब कुछ करें क्या आपने pakistan की जो रिलीजियस पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं क्या आपने उनसे कंसल्ट किया है? क्या आपको पता है कि इस्लामी नज़रियाती काउंसिल जो है उसका क्या रिएक्शन होगा? इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखे बगैर आप ये मशवरा दे रहे हैं और YouTube पे आपको बहुत से लोग सुनते हैं। इस सवाल का जवाब देने के बजाय because obviously he did not have answer of this क्योंकि उन्होंने होमवर्क नहीं किया हुआ इस पर ये जो मशवरा दे रहे हैं वो ख़वातीन को कि मसाजिद इस्तेमाल करें मसाजिद की दहशत इतनी होनी चाहिए और ये सब कुछ ये आप एक्सट्रीमिज़म को फैलाने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ। हम्म।
तो उस सवाल का जवाब देने की बजाय उन्होंने मेरा नाम पूछा पहले फिर पूछा कि अच्छा इस लफ्ज़ का मतलब आपको पता है या नहीं पता? मैंने कहा नहीं पता।
हम्म।
और फिर उस पर उन्होंने कहा कि अच्छा जिसको नहीं पता तो उसको क्या कहना चाहिए? मैंने कहा उसको ये कहना चाहिए कि सिंपल उसको नहीं पता।
खैर उनको भी बहुत सारी चीज़ें नहीं पता थी, जैसे उनको ये नहीं पता कि pakistan के जो आइन है उसके अंदर बहुत सारी शिकें हैं जो हम पहले आठ से लेके चालीस तक पढ़ते हैं, उसके अंदर ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से, ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बहुत सारी शिकें मौजूद हैं और वो ये गारंटी देती हैं कि ख़वातीन को किसी भी तरह आप पब्लिक स्फेयर से या सोसाइटी से एक्सक्लूड नहीं कर सकते और वो कहीं ये शर्त नहीं लगाती कि उसके लिए किसी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन से जाके कोई फतवा लेने की ज़रूरत है। खैर उन्हें भी ये मालूम नहीं है और उनको शायद किसी भी चीज़ पे बोलने से पहले pakistan का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके जो फंडामेंटल राइट्स का जो चैप्टर है वो पढ़ लेना चाहिए, तो उनको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। मुझे ना एक वहाँ पे ड्रामा नगार बैठे थे, उनको भी हमने देखा उस क्लिप में बड़े गुस्से में आ गए, तो वो भी कुछ बोल रहे थे। उन ड्रामा नगार जो खलील साहब थे उनको क्या मसला था?
उनको मसला असल में एक थोड़ा मुझे ये लगा कि जैसे ही होस्ट ने कहा कि ऑडियंस से सवाल पूछते हैं because there was a personality clash उन दोनों का बातें सेम कर रहे थे लेकिन मैं तुमसे बड़ा हीरो हूँ मैं तुमसे बड़ा हीरो हूँ ये एक you know एक यस वो था।
हम्म। ओके। की एक बैटल।
मैंने जैसे ही मुझे उन्होंने कहा आयशा ने कि ठीक है हम ऑडियंस पे सवाल पे चलते हैं और मैंने बोलने के लिए माइक पकड़ा तो I went to Sahil Adeem. I did not go for Khalil.
हाँ।
और खलील ने जो अपने जहन में उन साहब ने जो बनाया हुआ है कि मैं बहुत बड़ी चीज़ हूँ और तो उन उनके साथ जो मेरी कॉन्वर्सेशन हो रही थी उसमें वो खुद ही उन्होंने कमेंट कर दिया और वो जो पहले शख्स के साथ जो मेरी बहस हो रही थी उसमें वो अपने सवाल का जवाब देने की बजाय सवाल पे सवाल सवाल पे सवाल बेटा कहना और ये वो सब कुछ शुरू हो चुका था। वो और तरह से डील कर रहे थे लेकिन इनकी फिर इन्होंने कहा तुम्हें क्या तकलीफ़ है कुरान की आयात से? और no I don't have
Quran की Quran की कोई आयत की बात हुई?
yes he quoted that because अच्छा उसमें भी कोट करने पे भी कहा कि क्या इल्म वाले और बग़ैर इल्म के बराबर हो सकते हैं?
हाँ।
मतलब इसमें लफ्ज़ जाहिल कहाँ पे है? मुझे सिर्फ़ ये दिखा दें।
जाहिर भी छोड़े उसके ख़वातीन के लाइल्म होने की कौन सी वर्स की बात ख़वातीन स्पेसिफिक नहीं हुई ओके।
नहीं है नहीं है। और उस पर उनको उन्होंने कहा कि भाई आपको तकलीफ़ क्या है इससे? और I said मुझे कुरान की आयात से कोई तकलीफ़ नहीं है, मुझे आपसे तकलीफ़ है जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उनका गलत जगह पे कोट कर रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं और गलत चीज़ें फैला रहे हैं सोसाइटी में।
अच्छा जब खलील साहब ने साहब नहीं कहूँगी मैं सॉरी जब उन्होंने आपसे ये कहा था कि आप कुरान को किस तरीके से ऐसे वो आपको क्या उससे इशू है? Did you think जैसे उन्होंने कहा कि आपको कुरान से क्या मसला है आपके दिमाग में कोई बात आई ओह ये तो अब ट्विस्ट शुरू हो गया यहाँ पर मेरी बातों का।
No no not at all because मैंने उनको फ़ौरन ही उसका जवाब दिया था कि नहीं आपको मुझे तकलीफ़ आपसे है बेसिकली जो मैंने फ़ौरन ही उनको जवाब दिया था और वो इस पर रुके नहीं थे। He said कि कौन है ये निकालने इनको।
अच्छा उस वक्त तो आपको खैर you were के नो I need मैंने जो बात करनी है मैंने सही बात करनी है। अब it's been a while जब से इंसिडेंट हुआ है।
यस
उसके बाद से क्या रिएक्शंस आपको नज़र आ रहे हैं इंटरनेट पे मीडिया पे व्हाटएवर के आपको क्या लगता है कि सपोर्ट है आपके लिए या फिर वही ट्रोलिंग शुरू हो रही है because you are a woman
yes जो सपोर्ट वाली बात है सबसे पहले तो ये कि yes every other media person में journalist कम्युनिटी हो सीनियर्स हैं बहुत सारे human rights एक्टिविस्ट हैं वुमेन राइट एक्टिविस्ट हैं सब everyone is supporting me और not basically me the stance जो मैंने वहाँ पे लिया not me as a person क्योंकि वो गलत चीज़ थी जो पूरे आपने जनरलाइज किया सबको सारी ख़वातीन को कह दिया 95 परसेंट वैसे वो कह चाहते तो सौ फ़ीसद को भी कह सकते थे ये उनका बड़ापन था कि उन्होंने कहा कि चलो पाँच फ़ीसद शायद छोटी बच्चियाँ हों जिनको माफ़ कर दिया। बट सब ही मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ ट्रॉलिंग जो है वो क्या है अब? ट्रॉलिंग भी है लेकिन वो मुझे for me it's not organic it's organized it's not organic और ऑब्वियसली
okay किस सेंस में आपको लग रहा है ऑर्गेनाइज्ड है?
ऑर्गेनाइज्ड इन अ सेंस के um, सारे अगर मैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की बात करूँ तो out of all that platforms जो Instagram है वहाँ पे लोग जो हैं वो ज़्यादा इस चीज़ को लेके सेंसिटिविटी उन्होंने दिखाई है कि नहीं आपने इन दोनों हजरात को गलत नहीं कहा आपने बेसिकली इस्लाम के ख़िलाफ़ बात की। I was like कि ओके मुझे इस्लाम पे अगर मुझे जिन चीज़ों का नहीं पता तो मैं किसी आलिम के पास जाऊंगी मैं ख़ुद कुरान पढ़ूंगी मैं किसी हदीस से कंसल्ट करूंगी मैं इन लोगों से अब इस्लाम सीखूंगी। जो इस्लाम को बेच कर इस्लाम को बेचकर उसका गलत इस्तेमाल सिखा कर और गलत बातें कोट करके वो ये सब अपनी दुकान चमका रहे हैं। तो मुझे अच्छा उन उन साहिब को मौलवियों से मौलवियों नहीं कहना चाहिए उलमा जिन्होंने अपनी ज़िंदगी पूरी लगाई है इस्लाम सीखने में क्योंकि असातिज़ा होते हैं आप आपने कौन सी बुक्स पढ़ी हैं क्या सब चीज़ें होती हैं। मे बी मेरे पास पूरा नॉलेज नहीं है उसका बट the thing is कि एक उन्होंने उस सब्जेक्ट पे पढ़ा होता है just like any other person जिसने एम बी बी एस किया हुआ है जिसने इंजीनियरिंग की है जिसने फ़िलासफ़ी पढ़ी है जिसने पॉलिटिकल साइंस पढ़ी है तो उनकी भी वो भी इस्लामी रिसर्च हम जिसको कहते हैं ठीक है वो उन्होंने की होती है।
यस।
बट एक बंदा वो जो कहता है कि मैं तो आलिम नहीं हूँ और मैं सिर्फ मोटिवेशनल स्पीकर हूँ मैं फ़िलासफ़र हूँ और मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ। येस उनकी आप वेबसाइट उनकी पे के बहुत सी चीज़ें हैं वो लिखी हुई हैं कि मैं ये हूँ मैं ये हूँ मैं ये हूँ। तो मैं उससे इस्लाम की बात I am very sorry मैं उससे इस्लाम की बात नहीं
ये बिल्कुल आपने सही पॉइंट आउट किया क्योंकि Azba आपका अपना ताल्लुक भी टीवी प्रोडक्शन से है तो आप सारा प्रोसेस को बड़ी अच्छी तरीके से समझती हैं। ये तो चलें खैर डिजिटल का एक प्रोग्राम था जो डिजिटल में चला लेकिन हमने देखा है कि इस इन दोनों असहाब को स्पेसिफिकली और जनरली भी इस तरह की सोच रखने वाले लोगों को हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो भी लेकर आता है प्रमोट करता है और उनसे डिबेट करवाता है। ऑब्वियसली सर हमें ये सारा बताया कि इनका तो अपना बैकग्राउंड इस काबिल नहीं है शायद कि जिसको हम उस स्टैंडर्ड पे लेकर उन, उन, उनसे डिबेट करवा सकें। क्या वजह है कि हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया इस तरह के लोगों को क्यों प्रमोट करता है जबकि हमने देखा है कि इस इन ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे आप लोगों ने डिबेट करवा रहे थे आपका चैनल बहुत अच्छी बात है लेकिन हमें क्या इस पर लॉयर्स नहीं चाहिए थे?
हम्म।
क्या हमें बेहतर नहीं होता कि हम अगर अब इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू लेना है तो इस्लामिक नज़रियाती कौंसिल एक मौजूद है उसके लोग उन लोगों को बुलाते जो कि जिसको स्टेट ने ऑथराइज़ किया हुआ है जो इस पर बात कर सकते हैं एक अच्छी डिबेट हेल्दी डिबेट हो सकती वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट हो सकती थी। हम इन्हीं लोगों को क्यों हमारा मीडिया लेकर आते हैं? आ, आप एज ए मीडिया प्रैक्टिशनर इस चीज़ को किस तरह से देखते हैं?
वेल well, um, मेरा यहाँ पे ये ख़्याल है कि जब हम टीवी uh, की बात करते हैं तो वहाँ पे तो जो जिस इंसान की uh, कोई ऑथेंटिसिटी है उसकी बात ऑथेंटिक है या वो इस किस्म की उसकी पर्सनैलिटी कंट्रोवर्शियल नहीं है वहाँ पे ये कोशिश होती है कि उन्हीं जो मेहमान हैं उस टॉपिक पे बात करने के लिए उन्हीं को बुलाया जाए। बट you know digital और फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं वहाँ पे अभी वो चेक एंड बैलेंस वाली चीज़ नहीं है जिस तरह से पेमरा है क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए। तो यहाँ पे अभी चेक एंड बैलेंस वाली चीज़ नहीं है। मेरा ख्याल है कि ये एक वजह है। ठीक है आप सोशल मीडिया पे को कंट्रोल मत करें। कम अज़ कम कोई पॉलिसी कोई गाइडलाइन कुछ तो बनाएँ ताकि चीज़ें जो हैं वो अंडर you know control रहें। इसकी बहुत बड़ी एग्जांपल ये है वैसे इसमें ना हमारी गवर्नमेंट्स जो हैं उनका कसूर है। चाहे वो करंट है चाहे वो कोई मैं सिर्फ़ गवर्नमेंट की बात कर रही हूँ किसी भी पार्टी से हट के। सो, अभी रिसेंट एग्जांपल हमारे सामने स्टेट पॉलिसी बिल्कुल।
स्टेट पॉलिसी हम कह सकते हैं हम बिल्कुल।
सो, अभी रिसेंट इसकी एग्जांपल वो एक हैं कोई साहब उन्होंने वीडियो बनाई है गर्ल्स एजुकेशन पे राइट कि अगर आप गर्ल्स को स्कूल भेज रहे हैं तो आप ये जो गुनाह है वो कमिट कर रहे हैं और नो
बिल्कुल।
Yes, so he can repeat वो जो
और ये सो वो नीलोफर साहबा ने उस पर बताया कि हमने उस पर एक्शन लिया है हमने जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनको लेटर्स भी लिख दिए कि प्लीज़ इस वीडियो को रिमूव कर दें। बट क्या लेटर्स लिखना काफ़ी है? आपने लेटर लिखा अब ये YouTube पर Facebook पर Instagram पर या किसी भी और प्लेटफॉर्म पे डिपेंड करता है कि वो आपकी इस उस लेटर पे एक्शन लेता है या नहीं लेता। So you have to deal इन तरह के लोगों से ख़ुद हुकूमत को रियासत को ख़ुद इनसे डील करना है। आप एक तो पहली सबसे बड़ी आपकी गलती ये है कि आपने पहले यूथ को और पाकिस्तानियों को या पाकिस्तानी ख़वातीन को इस काबिल ही नहीं होने दिया कि वो ऐसी जगहों पर अब किसी पोजीशन पे बैठी होती।
बिल्कुल।
राइट इंडिया की एग्जांपल ले लें पूरी आईटी इंडस्ट्री उनकी हर जगह पे वो लोग हैं और हर जगह पे बड़े बड़े पोजीशंस पे बैठे हुए हैं। सो, अगर आपने लेटर लिख दिया तो बस आप लेटर लिख के you know आप बरी ज़िम्मा नहीं हो जाते तो आपको इसके ख़िलाफ़ एक्शन लेना चाहिए।
आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं ऐसा और आ, हम नाज़रीन को भी याद कराते रहें कि जब फ़ीका का कानून 2016 में आ रहा था तो उस वक्त की जो हुकूमत थी उसने यही कह के इसको सेल किया था लोगों को कि ये ख़वातीन माइनॉरिटीज़ और बच्चों के हकूक़ के हवाले से हम इसको इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि हमने इस कानून का पिछले आठ सालों में जो इतलाक़ है वो ख़वातीन या बच्चों के हिफाजत के लिए होते नहीं देखा, लेकिन ये आज़ादी इज़हार को दबाने या सहाफ़ियों को हरासा करने के लिए इस्तेमाल हुआ है।
ये एक बहुत संगीन इशू है। इस हवाले से भी हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। नाज़रीन, आपने Azba Abdullah साहिबा की हमारे साथ बातचीत को मुलाहिज़ा किया और जो वाक़या था उन्होंने उसको बड़े तफसील से बताया और जो उसके हवाले से मिसकंसेप्शंस सोशल मीडिया पे फैलाए जा रहे थे उनका भी उन्होंने तफसीली तौर पे जवाब दिया। और हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारे रियासती इदारे हैं वो ख़वातीन के हवाले से जो हेट स्पीच होती है उस पर उसी तरह से और उसी सख्ती से एक्शन लेंगे जब वो अपने ख़िलाफ़ होने वाले तनकीद पर एक्शन लेते हैं।
नाजरीन, हसन इकबाल चिश्ती, Sahil Adeem और Khalil-ur-Rehman Qamar, ये बड़े मायूस कुन एग्जाम्पल्स हैं of men in Pakistan, but इसका मतलब ये नहीं कि there aren't any good men out there.
बिल्कुल, और इसी तरह की एक जो रोशन मिसाल है वो हमें शांगला से नज़र आई है और एक उम्मीद की किरण नज़र आई है, जहाँ पे एडिशनल सेशन जज ने एक फ़ैसला देते हुए pakistan की तारीख में पहली दफ़ा एक शख्स को marital rape के जुर्म में सज़ा सुना दी है। और उस शख्स पे इल्ज़ाम था कि उसने जो एक लड़की जो उसके निकाह में थी उसको अगवा किया और उसको चार दिन तक जिनसी तौर पर ज़्यादती का निशाना बनाया और जिसके बाद उस लड़की ने हिम्मत की और उसने उसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ किया। पिछले साल जुलाई में इस केस का इंदराज किया गया और ये एक साल के करीब तकरीबन केस चला और उसके बाद जो एडिशनल सेशन जज हैं उसने उस शख्स को अपनी जो मनकूहा थी उसका उसको मनकूहा को रेप करने के इल्ज़ाम में उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। और ये जो केस है वो लड़ा मियाँ सफ़ीर एडवोकेट ने, जो कि शांगला के लॉयर हैं और वो इस हवाले से human rights के हवाले से केसेस लड़ते रहते हैं। आज हमारे साथ मियाँ सफ़ीर साहब मौजूद हैं और हम उनसे पूछते हैं कि आखिर जब उन्होंने ये केस लड़ा कि वो कितनी मुश्किलात आई और ये केस जो है उन्होंने लिया उसके पीछे वजूहात क्या थी, क्योंकि pakistan में marital rape के जुर्म में सज़ा देने की इससे पहले कोई कानूनी तौर पे मिसाल मौजूद नहीं थी। बहुत शुक्रिया मियाँ सफ़ीर साहब voicepkdotnet और Rights Watch को टाइम देने का।
बहुत शुक्रिया आपका भी।
अच्छा मियाँ सफ़ीर साहब, मैं यही ऑडियंस को बता रही थी कि इससे पहले pakistan की हिस्ट्री में प्लस 2021 के एंटी रेप एक्ट की जो ये इम्प्लीमेंटेशन है उसके बाद ये this is the first time any court उसने ना marital rape के लिए कन्विक्शन दी है। तो आप जब ये केस लड़ रहे थे नोइंग के हम marital rape की कन्विक्शन इससे पहले उसका जो वो पूरा रिकॉर्ड है वो ज़ीरो है, आपने क्यों आ, किस बेसिस के ऊपर सोचा कि नहीं ये परसू करना सही है और what made you so convinced कि आप जीत सकते हैं इस पे के, इस मामले पे केस?
दरअसल ऐसा है कि ये जो विक्टिम फैमिली है ये एक बहुत गरीब और नादार फैमिली है और इनका वालिद था विक्टिम का वो कोल माइनर था वो उसमें फौत हो चुका है। जब ये वाक़या पेश आया तो मैंने विलिंगली उनको लीगल असिस्टेंट देने की आ, सोच ली।
हम्म।
तो जब ये फाइल मेरे पास आई मैंने देखा कि इस निस्बत तो कानून उस वक्त थोड़ा वाज़ेह नहीं था क्योंकि इससे पहले पेशावर हाई कोर्ट में एक रिपोर्टेड जजमेंट आया था कि उसमें एबडक्शन कम रेप में जब वो फरीकैन के दरमियान निकाह मौजूद हो तो उस निस्बत वो ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट नहीं करता। लेकिन फिर मैंने अपना मुतालिया शुरू किया और मैं इस नतीजे पर पहुंच गया कि साल 2021 में जो क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट्स आए हैं उसमें रेप का डिफिनीशन जो है वो थोड़ा चेंज किया गया है। इससे पहले रेप को डिफाइन किया जाता था फोर्स से, अब रेप को डिफाइन किया जाता है कॉन्सेंट से। तो जब ये बच्ची जो इनको अपने वालिदैन ने सारी उनके जो और बड़े थे उन्होंने बजरिया वली उनका निकाह बचपन में किया था और बाद में वो बच्ची उस निकाह पर खुश नहीं थी तो मुलजिम ने आकर अपने दीगर बरादरान के साथ आकर उनको बजोर जबरदस्ती घर से निकाला और चार दिन तक वो मुलजिम के डिटेंशन में रही। इसी दौरान उनके सेक्सुअली भी अब्यूज किया गया। जब वो आकर अदालत में प्रोड्यूस किया गया, पुलिस ने रिकवर किया, तो उसके बाद उन्होंने वो बच्ची ने अपना रिकॉर्ड बयान स्टेटमेंट जो है वो रिकॉर्ड किया, जो अदालत में मजिस्ट्रेट जो रिकॉर्ड करते हैं।
हम्म।
उस स्टेटमेंट में बच्ची ने कहा कि मैं इस रिश्ते पर खुश नहीं हूँ, ये लोग मुझे जोर जबरदस्ती से निकाल कर ले गए हैं और ये जो मुलजिम है, मरकजी मुलजिम है जो जिसके साथ इनकी निकाह हुई थी, वो मेरे मर्जी के बगैर मेरे साथ जो है वो ज़िना बिल जबर किया हुआ है। उसके बाद वो मुलजिमान गए हाई कोर्ट तक जमानत के लिए, तो उनके दीगर बरादरान को तो जमानत मिल गई, लेकिन उसका जो प्रिंसिपल मुलजिम था उनको जमानत नहीं मिली। बाद में जब हमने ट्रायल शुरू किया तो ट्रायल के दौरान हमने बहुत कोशिश की कि जो विक्टिम का मौकफ है, उनकी स्टैंड है, उसको मजबूत रखे और उसमें किसी किस्म की कोताही नहीं हो। तो बाद में जब फुल ट्रायल फुल ट्रायल हुआ और फैसला आया तो फैसले में मरकजी मुलजिम को कन्विक्ट किया गया।
हम्म।
उनको दो ऑफेंसेस में कन्विक्ट किया गया है। वन ये जो रेप है उसमें कन्विक्ट किया गया है और ट्रायल कोर्ट ने अपने जजमेंट में ये करार दिया है कि रिसेंटली रेप लॉ में अमेंडमेंट हुए हैं उसमें marital rape को कोई एग्जेम्पशन नहीं दिया गया है।
हम्म। हम्म।
जब एक क्लियर है कि एक sexual activity by whatever mean जब विदाउट कंसेंट कॉन्स्टिट्यूट हो तो वो अमाउंट करेगा रेप को, तो इस निस्बत ट्रायल कोर्ट ने उनको रेप के ला के नीचे 25 साल की कैद की सजा सुनाई और उसके साथ एक लाख का जुर्माना भी उन पर लगाया। इसके अलावा जो एबडक्शन है, एबडक्शन के निस्बत मुलजिम को उम्र कैद की सजा सुनाई और दो लाख का जुर्माना लगाया। ये मेरे ख्याल में जो मैंने अभी तक पढ़ा है और जो मेरे ऑब्जर्वेशन है तो ये अपनी नौइयत का पहला केस है। इससे पहले इसी साल के इब्तिदा में सिंध में एक केस रिपोर्ट हुआ था, उसमें भी marital rape की निस्बत वो केस रिपोर्ट हुआ था, लेकिन वो वो अननेचुरल लस्ट पर था और हाँ। उनका नेचर जो था मुकदमे का वो थोड़ा अलग था।
ठीक हो गया। अच्छा अच्छा मियाँ साहब, मियाँ मियाँ सफ़ीर साहब, इस केस में जिस तरह आपने केस के फैक्ट्स बताते हुए बताया कि जब इसका जो रेप सर्वाइवर है, जब इसका निकाह हुआ तो ये इसकी ये एक माइनर थी, इसकी उम्र 16 साल से कम थी। तो एक तो दो चीज़ें हमें क्लैरिफाई करें कि अभी जो उनका जो शादी हुई थी, उन दोनों की जो निकाह हुआ था, वो क्या अभी तक बरकरार है? क्या उसके हवाले से फैमिली कोई प्रोसीडिंग्स चलाना चाह रही है डाइवोर्स वगैरह की? और दूसरा ये बताएं कि ये जो निकाह अंडर एज निकाह माइनर का हुआ, इस हवाले से भी आपने अदालत से कोई रुजू किया कि ये भी तो एक जुर्म है सोलह साल से कम उम्र बच्ची की शादी करना?
दरअसल ऐसा है कि इस निस्बत सिंध में जो नया कानून आया है लेजिस्लेशन के ज़रिए तो 18 साल मिनिमम एज करार दिया गया है। पंजाब में भी आया है, लेकिन बदकिस्मती से इधर पख्तूनख्वा ने इस निस्बत लेजिस्लेशन नहीं किया हुआ है। और मुस्लिम लॉ में माइनर का जो निकाह है वो अलाउ है थ्रू वली थ्रू गार्डियन वो अलाउ है। तो इसी सूरत में उन जिस बंदों के ज़रिए ये निकाह किया गया है उनके खिलाफ तो कोई कानूनी कार्रवाई अभी शुरू नहीं हुई है।
लेकिन मैं हाँ, सिर्फ एक क्लैरिटी क्लैरिटी के लिए आपसे पूछना चाह रहा हूँ, जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 1929 का, वो तो बाकी अगर सिंध ने अपना लेजिस्लेट कर लिया वो तो अलग है, लेकिन वो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट तो लगता है केपी में भी, उसमें तो सोलह साल उम्र
उसमें तो
1929 वाली
उन्नीस सौ उनतीस वाला वो तो कानून लागू होगा ना।
दरअसल ऐसा है कि इधर आपके इल्म में होगा कि जो हमारी इस्लामिक लॉ है उसमें माइनर का जो मैरिज है वो हो ऑफेंस के ज़ुमरे में नहीं आता। ठीक है, वो नाइनटीन वो child restraint marriage restraint act मौजूद है, लेकिन फिर भी लोग अदालतों में नहीं जाते। हाँ, इसमें फेडरल शरीयत कोर्ट का एक फैसला है और वो फैसला कहती है कि जब एक बच्चे या बच्ची को का मैरिज माइनर एज में हो या उनकी निकाह माइनर एज में हो, वो मेजॉरिटी तक पहुंचे तो उनको अदालत तक जाने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन हमने इधर अदालत में भी उनको खयार बलूगत जो ऑप्शन ऑफ प्यूबर्टी का जो दावा है डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज किया, तो उसको भी हमने दायर किया हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है। अच्छा सर, इस केस के अंदर सात और अक्यूज थे जिनको लैक ऑफ एविडेंस के बेसिस के ऊपर उनको एक्विट कर दिया गया। तो अब आपके कोई प्लान्स हैं कि ऑब्वियसली जब ये इस किस्म पूरा सिचुएशन जो हुआ है, एक जो बच्ची है उसको अगवा किया, फिर उसको टॉर्चर किया, फिर उसके साथ रेप हुआ, तो ऑब्वियसली एक जो इन्वॉल्वमेंट थी और भी ज़्यादा फैसिलिटेटर्स की, तो वो कह रहे हैं लैक ऑफ एविडेंस के बेसिस के ऊपर ये सात को अक्यूज्ड है उनको एक्विट कर दिया गया। आपके कोई प्लान्स हैं आगे जाके सुपीरियर कोर्ट से इस चीज़ की, इस एक्विटल्स के ऊपर वो अपील करने के लिए?
आ, बिल्कुल जी, मेरा जो विक्टिम फैमिली के साथ राब्ता हुआ है तो उन लोगों का भी ख्वाहिश है कि हम जो एक्विटेड मुलजिमान है उसके खिलाफ हाई कोर्ट में अपना आ, वो केस जो है वो दायर कर सके। तो मेरा अभी प्रिपरेशन जारी है और इंशाअल्लाह बहुत जल्द मैं हाई कोर्ट में भी रुजू करूँगा।
बहुत शुक्रिया मियाँ सफ़ीर साहब voicepkdotnet को ज्वाइन करने का और इस केस के हवाले से जो बड़ी इंसाइटफुल किस्म की आपने हमें डिटेल्स हमारे साथ शेयर की, आपका बहुत शुक्रिया।
नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा का कुर्रम इलाका, वहाँ पर कुछ काफ़ी अरसे से एक बहुत ही ब्लडी किस्म के क्लैशेस, बहुत ही एक ऑड किस्म का वायलेंस चल रहा है। कुर्रम एक ऐसा इलाका है जो अफगान बॉर्डर के साथ बिल्कुल ही साथ जुड़ा हुआ है और उसकी एक हिस्ट्री रही है ड्यूरिंग 2007 टू 2014, जहाँ पर तालिबान उसके अंदर बाकायदा घुस गए थे और वहाँ पर उन्होंने एक टेरर फैलाया हुआ था। अब कुर्रम ने कुछ पीस अमन का वक्त देखा, अब मगर उसके बाद से कुर्रम में फिर दोबारा इस किस्म के वायलेंस है उसने अपना अगली हेड रियर किया है।
और कुर्रम के हवाले से कुर्रम की जो बदअमनी है उसका जो ज़िक्र है वो नेशनल असम्बली का जो इजलास था, बजट इजलास, उसमें भी हमने सुना, जहाँ पे कुर्रम से ताल्लुक़ रखने वाले एन ए थर्टी सेवन से हमीद हुसैन साहब ने अपनी बजट स्पीच में जो कुर्रम में बदअमनी की लहर है और जो कुर्रम में जो तालिबानाइजेशन उन्होंने कहा कि फिर से सर उठा रही है, उसका ज़िक्र किया। उन्होंने क्या कहा, आइए पहले हम आपको सुनाते हैं।
मेरे हल्के के लोग, मेरे मर्द एरिया के लोग, वो ये कह रहे हैं कि बजट छोड़ दो, हम घास खाएंगे, घास खा लेंगे, लेकिन खुदा के लिए खुदा रहा हमें अमन दे। उनको अमन चाहिए। लोग अमन के लिए तरस रहे हैं। अब इस वक्त भी हमारे इलाकों में फिर तालिबान नाजिल हो गए हैं। अफसोस की बात यह है कि पता नहीं ये ज़मीन उगल रही है या आसमान से ही नाजिल हो रहे हैं। यकीन करो, पंद्रह तारीख को, पंद्रह जून को हजारों लोगों ने, हजारों लोगों ने लोअर कुर्रम से अपर कुर्रम की तरफ अमन मार्च किया भाईचारे में, और लोगों पे ही साबित कर दिया कि इधर कोई तफरकाबाजी नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन अफसोस, अगले दिन सेंट्रल कुर्रम में और लो लोअर कुर्रम के सदर शहर में बम ब्लास्ट होते हैं, लोगों को मारा जाता है। सत्रह तारीख को फिर अपर कुर्रम में मुख्तलिफ जगहों पे लोग मारे जाते हैं और बम ब्लास्ट होते हैं। क्या अमन मार्च का बदला यही है हमें जो दिया जा रहा है?
कुर्रम में जो वायलेंस है वो इसलिए कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि तालिबानाइजेशन के साथ साथ वहाँ पर सेक्टेरियन टेंशन भी बहुत हैं। वहाँ पर सुन्नी और शिया दोनों ट्राइब्स मौजूद हैं और इनके आपस में जो क्लैशेस हैं उसके अंदर कई जानें गई हैं। हाल ही में 2023 में कई टीचर्स सुन्नी शिया इनको कत्ल कर दिया गया था। लेकिन इशू ये था कि जब भी किसी ऑफिशियल स्टेटमेंट के बारे में पूछा जाता था तो यही एक हुकूमत और इंतज़ामिया की तरफ से रिस्पॉन्स था कि ये एक लैंड डिस्प्यूट है। लेकिन कुर्रम से जो आवाज़ें उठ रही है वो कह रही है कि मामला कुछ और है।
कुर्रम की सूरत हाल पर बात करने के लिए हमने दावत दी है एम एन ए हमीद हुसैन साहब को, जिनका ताल्लुक मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन से है और वो एन ए थर्टी सेवन कुर्रम से इलेक्ट होकर कौमी असम्बली में पहुँचे हैं। बहुत शुक्रिया हमीद हुसैन साहब voicepkdotnet से बात करने का।
हमीद हुसैन साहब, मैं आपसे ये पता करना चाह रही हूँ कि कुर्रम में अभी क्या सिलसिला चल रहा है, क्योंकि आपने पार्लियामेंट के भी फ्लोर पे इस बात के ऊपर हवाला दिया कि वहाँ पर एक तालिबानाइजेशन हो रही है और अब रिसेंटली pakistan ने भी ये ऑपरेशन Azm-e-Istehkam भी अनाउंस कर दिया है। आ, आपको क्या लगता है कि एक नई सिक्योरिटी ऑपरेशन वो कुर्रम की एक ख़ास किस्म का वहाँ पर है ना एक वायलेंस है जो तालिबानाइजेशन भी है, पार्ट सेक्टेरियन वायलेंस है, पार्ट लैंड डिस्प्यूट है। आपको क्या लगता है कि ऐसे सिक्योरिटी ऑपरेशंस इसका एक हल है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने क्वेश्चन किया है तो हम यही कह रहे हैं, उस दिन मैंने कौमी असम्बली में भी क्वेश्चन उठाया था कि हमारे जो सेंट्रल कुर्रम खासकर जो इलाके बहुत फार फ्लंग एरियाज हैं, दूर दराज इलाके हैं, तो उधर वो लोग जो शिकायत है उनकी आ रही है उधर यही है कि लोग आते हैं तालिबान, रात को उनके घरों में ठहरते हैं तो सुबह वो तो गायब हो जाते हैं, वो जिन बन जाते हैं। लेकिन वो गरीब लोग जिनके घरों में वो मिस्टेक ही होती है तो वो बेचारे फिर पकड़े जाते हैं और जेलों में डाल दिए जाते हैं। तो इसके खिलाफ मेरी आवाज़ उठाई है कि ये तालिबानाइजेशन पे शुरू हो रही है। दूसरा ये है कि हमें खदशा यही है कि ये किधर से आ रहे हैं, कोई ज़मीन उबर रही है या आसमान से नाज़िल हो रही है। दूसरा ये कि अभी फिर जो ये बात चल रही है इसकी ऑपरेशन के बारे में, ये Azm-e-Istehkam, तो हम ये कहते हैं कि ऑपरेशन किस चीज़ के ख़िलाफ़, सामने सारी चीज़ें हैं, कानून है, सब कुछ है, वो आज कानून हरकत में क्यों नहीं आती? मतलब अगर वो तालिबान हैं, किसी के घर में ठहर रहे हैं, वो घर वाले आप पकड़ रहे हैं, तो तालिबान क्यों नहीं पकड़ रहे? तालिबान के वो, वो का खात्मा क्यों नहीं किया जाता? दूसरा ये जो ऑपरेशन की बारे में बातें हो रही है, दो हज़ार दो से तकरीबन ये ऑपरेशन हो रही है, अभी तक इक्कीस बाईस ऑपरेशन हो गई है, कभी किस नाम से कभी किस नाम से, किसी एक ऑपरेशन का हमें रिजल्ट तो बता दें।
किसी ऑपरेशन का रिज़ल्ट आया हो, कहीं ये तनवनाइजेशन या जो भी दहशत गर्दी है ये ख़त्म हो गई हो, तो आज तक ये ख़त्म नहीं हुई। तो हम यही कह रहे हैं कि अब कौन सा ऐसी मुआवजा हुआ है कि इस ऑपरेशन में ये दहशत गर्दी ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए हम इसके खिलाफ हैं, बिल्कुल हम कहते हैं कि ऑपरेशन छोड़ दो, दहशत गर्दी ख़त्म करो। और दूसरा ये कि हम अमन की बात करते हैं, जब से हमने अमन का मार्च किया हुआ है उसके बारे में आपको मैं यही बता दूँ कि रोज़ाना उनके बाहर हम जनाजे उठा रहे हैं। तो ये कौन सी बात है कि लोग अमन के ख़िलाफ़ हैं, अमन नहीं ला रहे, तो ये दहशत गर्दी कैसी इस किसी ऑपरेशन के साथ ही ख़त्म।
अच्छा हमीद हुसैन साहब, हमने भी इस पर रिपोर्ट कर रहे थे और 2020 से ऐसी खबरें आ रही थी कि कुर्रम के हालात एक दफ़ा फिर ख़राब हो रहे हैं। जिस तरह हमने देखा कि 2007 2008 से लेकर 2013-14 तक जो ब्लॉकेड रहा उस तरी उस तरह की सिचुएशन बन रही थी। और जब फॉल ऑफ काबुल हो गया अफगानिस्तान में अगस्त 2021 में, उसके बाद तो बहुत ज़्यादा इस हवाले से बातचीत शुरू हो गई कि कुर्रम जो है एक दफ़ा से फिर जो है इंस्टेबिलिटी का शिकार हो रहा है। तो जो अफ़गानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत है वो किस हद तक असर अंदाज़ हो रही है कुर्रम के जो ख़राब हालात हैं उस पर?
हुकूमत के किरदार में ये बता दूँ कि अरबों रुपये से ये जो बाड़ लगाया गया, जो फैंसी हो गई, उसका क्या रिज़ल्ट आ गया? उसके बावजूद इधर ये देखो ना, उनकी इंटरफेरेंस हो रही है और वक्तन फ़वक्तन हमारे इलाकों में उनके हमले भी अक्सर हो जाते हैं और बॉर्डर पे लड़ाइयाँ नहीं हो जाती हैं। हम हम ये कहेंगे कि उसका फ़ायदा क्या हुआ जिसमें अरबों रुपए खर्च हुए हैं और उस पर फेंस लगाया गया, हमें नज़र नहीं आ रहा कि उसका कोई फ़ायदा हुआ हो। और इंटरफेरेंस उनका है, आज भी है, तकरीबन काफ़ी अरसे से वो इंटरफेरेंस।
अच्छा हमीद साहब, हमने कुछ लोकल्स और इनमें journalist भी मौजूद हैं, इनमें वहाँ के यूथ एक्टिविस्ट भी मौजूद हैं। उन्होंने पॉइंट आउट किया है कि जो तालिबान है वो लोकल सुन्नी ग्रुप्स को सपोर्ट कर रहे हैं ताकि जो शिया वहाँ पर क्लैंस हैं उनको टारगेट करने की। तो अब कुर्रम के डीपीओ और डीसी, हम लोगों ने दो दफ़ा हमारे पास मौका था 2023 में उनसे बात करने का, जब वायलेंस हो रहा था, ये टीचर कत्ल हुए थे करीबन आठ, तो उस वक्त हम लोगों ने ये पूछा था कि भाई वहाँ पर क्या सिचुएशन है। डीपी और डीसी दोनों ने कहा था कि सिचुएशन इज़ अंडर कंट्रोल, और हम लोग है ना वो 2007 से लेकर 2014 तक का जो ज़माना हम लोग देखा था कुर्रम ने, वो उसका रिपीट टेलीकास्ट नहीं होने देंगे। सो, अब ये प्लीज़ क्लैरिफाई करें कि लाइक ये सब कह रहे हैं डीसी और डीपीओ, उन्होंने कहा था कि ये लैंड डिस्प्यूट है, ये इसके अंदर कोई सेक्टेरियन इशू है ही नहीं, मगर पीप जो वहाँ के लोग हैं, जो हम लोग ने रिपोर्टर से बात की है, जो हम लोगों ने वहाँ के एक्टिविस्ट से बात की, वो कह रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट सेक्टेरियन इशू है और इस बात को दबाया जा रहा है। आपका इस पे क्या राय है और इसकी क्या नेचर है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट की?
फिर ये, ये बात जो कह कर रहे हैं ना, उसमें ये कि लैंड डिस्प्यूट की जो बात हो रही है, लैंड डिस्प्यूट अगर है भी तो वो क्यों हल नहीं कर रही?
अब किसी तनाज़े को ये नाम देना या फ़िरका का नाम देना, ये ऐसी फजूल बातें हैं, कोई फ़िरका वारियत नहीं है। लेकिन जहाँ भी अमन ख़राब करने वाले जो अनासर है, जो नहीं चाहते कुर्रम में अमन नहीं चाहते, वो कोई ऐसी बात उठा देते हैं, कोई ऐसा मसला उठा देते हैं कि जिससे वो उनकी कोशिश होती है कि फिर फ़िरका वारियत हो जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे यहाँ बिल्कुल फ़िरका वारियत ख़त्म हो गई है और कोई भी ऐसे अनासर जो इन चीज़ों को हवा देते हैं, इंशाअल्लाह वो फिर कामयाब कभी नहीं होंगे। सबसे पहली बात, जब आप पुलिस को स्ट्रेंथन नहीं करेंगे, पुलिस को आप इख्तियारात नहीं देंगे, तो तब भी आप कहेंगे कि ये निज़ाम फेल है। निज़ाम बिल्कुल फेल नहीं है। वो हमें चाहिए कि पुलिस को स्ट्रेंथन कर ले और दूसरा ये कि उनकी इतनी लबी चीज़ है, यकीन करो कि उनको डीजल के पैसे नहीं मिल रहे, तो कानून कैसे हरकत में आएगा, कानून कैसे वो नाफिज करेंगे? अदालतें चल रही है, अदालतें बिल्कुल नामुतमईन है इन चीज़ों से। लेकिन बात सिर्फ ये है कि अब आपने इंतज़ाम तो कर दिया, मर्जी अब ये भी क्लियर हो गई, लेकिन कानून का कोई वो नहीं है। कानून उसमें जो आप कहते हैं कि कानून की बालादस्ती, वो कोई कानून की बालादस्ती नहीं है। और वजह यह है कि इनहिराफ है और कानून को कोई फ़ौकियत नहीं दे रही और मनमानी हो रही है। जो जिनका अप्रोच है, जो मैं ये कह दूँ कि जो आगे उनका उनकी बात चल रही है, वो अपनी मनमानी करते हैं और कानून को भी अपने हरकत में आने को वो नहीं छोड़ रहे। और पुलिस, मैं यही कह दूँ कि वो उनके दस्त पाई काटे जा रहे हैं, तो कैसे आगे काम करेंगे? तो मैं कहता हूँ कि उनको स्ट्रेंथन किया जाए और उनकी एबिलिटीज़ वगैरह उनका ये ख़त्म की।
बहुत शुक्रिया हमीद हुसैन साहब voicepkdotnet और Rights Watch को टाइम देने का। और कुर्रम के जो मसला है, बहुत ही हसास मसला है, उस पर आपने बड़े तफसील से रोशनी डाली और हमें बताया कि किस तरह से वहाँ से पे एक दफ़ा फिर तालिबानाइजेशन सर उठा रही है और किस तरह वहाँ के जो मकामी अफराद हैं वो उसको किस नज़र से देखते हैं। साथ साथ आपने बहुत सारे सवालात उठाए हैं जिनका यकीनी तौर पे जवाब मिलना चाहिए और कुर्रम के लोगों का ये हक़ है कि जो सवाल उनका एक मुंतखब नुमाइंदा असम्बली के फ़्लोर में और हमारे प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से उठा रहा है, उसका जवाब कुर्रम के लोगों को दिया जाए।
आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे, हम अवेलेबल हैं। You can watch us on YouTube, Facebook, Twitter, Instagram और Tiktok.
आपकी खबर, आपकी आवाज़, voicepk.net।